आज की रेसिपी बहुत ही सिंपल, क्विक, टेस्टी और healthy होने के साथ साथ प्रोटीन, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट से लोडेड है, जो हमारे heart, skin, eyes, liver health के लिए तो बहुत ही अच्छी है। साथ ही ब्लड शुगर को भी रेगुलेट करने में काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक छोटा सा कॉमेंट ज़रूर लिखें और मुझे मोटिवेट करें। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सी जार में मैं डाल रही हूँ आधा कप रोल्ड oats. आप चाहें तो ना instant oats भी ले सकते हैं। साथ ही मैं आधा कप मैंने beetroot ले लिया है, एक मीडियम साइज़ का beetroot था जिसको छील के डाल लिया है। आधा कप ही ले रही हूँ बेसन जो हम रेगुलर चीला वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। आधा कप ही इसमें पानी डाला है, बाकी आधा कप हम बाद में यूज़ करेंगे। दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा भी डाला है और इसको हम एकदम फाइन ग्राइंड कर लेंगे। एक फाइन सा पेस्ट बनाना है हमें। अभी ये काफ़ी थिक है तो मैं इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और मिक्सी जार को रिंस करके मैंने आधा कप पानी इसमें और ऐड कर दिया है। बेसिकली ना बहुत ही मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर बनाना है, ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ज़्यादा पतला। मैं इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच ही डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन ज़रूर डालें, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो बैटर हमारा रेडी हो गया है। आपने देखा ही ना कितना क्विक है, इसे हमें ना रेस्ट देने की भी ज़रूरत नहीं है। अब फटाफट से इसके चीले बनाएंगे और ये एकदम कंप्लीट फूड है। आप चाहें तो इसे ब्रेकफास्ट, डिनर, लंच किसी में भी खा सकते हैं। तो मैंने एक तवे को ना हल्का सा ग्रीस कर लिया है ऑयल से, बहुत ज़्यादा ऑयल की भी ज़रूरत नहीं है। और इसमें हम दो लैडल भर के इसमें डालेंगे चीला और जैसे नॉर्मल हम चीले बनाते हैं बस अब ऐसे ही हमें इसे स्प्रेड करना है हल्के हाथ से। और ये फिर हम इसको कुक होने देंगे करीब एक मिनट के लिए। फ्लेम हमारी मीडियम है और मीडियम फ्लेम पे मैं इसको कुक करने दे रही हूँ। मैंने इसमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं लगाया है क्योंकि ये नॉनस्टिक तवा है मेरा, तो आराम से इसमें फ्लिप कर दिया मैंने इसको और इसको भी हम करीब थर्टी सेकेंड्स के लिए सिकने देंगे। दूसरी साइड भी सिक जाएगा ना हल्का सा, तो फिर मैं इसको पलट रही हूँ। अब मैं इसमें लगा रही हूँ थोड़ा सा शेजवान सॉस। आप अपनी चॉइस से कोई भी चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ी सी मिक्स वेजिटेबल्स जैसे कि कैरेट्स, अनियन और कैप्सिकम इसमें डाल दिए हैं। अब मैं इसमें ना पनीर ग्रेट कर रही हूँ। मैं इसे ना एक्चुअली डिनर के लिए यूज़ कर रही हूँ एज अ कंप्लीट मील। तो आप अपनी चॉइस से इसमें कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। आपको चीज़ डालना है तो आप चीज़ भी डाल सकते हैं, लेकिन पनीर बहुत ही टेस्टी लगता है, चीज़ वगैरह डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम ना इसका एकदम healthy वर्जन बना रहे हैं। वेट लॉस, डाइट वगैरह में भी ये बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत अच्छी रेसिपी है ये। इनफैक्ट बच्चों को भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। मैं थोड़ा सा पेरी पेरी मसाला डाल रही हूँ, आपके पास नहीं हो तो आप चाट मसाला डाल लें। थोड़ी सी धनिया पुदीने की हरी चटनी भी डाल रही हूँ और ये लीजिए हमारा एकदम टेस्टी, healthy और बहुत ही न्यूट्रिशियस चीला बन के रेडी हो गया है। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। आप चाहें तो उन्हें ना टिफ़िन में भी दे सकते हैं इसे, ये बहुत शौक से वो खाने वाले हैं। और आपने देखा ही ना हमने इसमें सारी वेजिटेबल्स भी ऐड कर दी, पनीर भी है, तो ये कंप्लीट मील है। वैसे ही मैं दूसरा वाला भी बना रही हूँ, आप चाहें तो ऐसे फोल्ड कर लें या फिर आप इसके रोल्स भी बना सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ आगे। तो मैंने चीले को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है जैसे पहला वाला किया था और हल्का सा ऑयल से ब्रश कर रही हूँ। वैसे ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप ऐसे भी इसे बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ना एकदम ज़ीरो ऑयल में बनने वाला ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है और बहुत ईजीली बन जाते हैं ये चीले।
कोई चिपकेंगे नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं होगी और एकदम सॉफ्ट बनेंगे, क्योंकि हमने ना इसमें beetroot और oats डाला है ना तो उससे बहुत बढ़िया सी सॉफ्टनेस आएगी। और जनरली बच्चे beetroot नहीं खाना चाहते हैं तो आप ऐसे चीला बना के देंगे ना तो वो इसे मांग मांग कर खाने वाले हैं। मेरे घर में तो ये सबका फेवरेट है और मुझे भी बनाने में बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि इसमें सारी वेजिटेबल्स, पनीर, oats वगैरह सब हमने कंज्यूम कर लिया। I am sure अगर आप भी बनाएंगे ना तो ये आपके घर में भी सबका फेवरेट होने वाला है। तो बस वैसे ही मैंने इसमें सारी चीज़ें डाल दी है और अब हम इसको रोल कर लेंगे। ऐसे आप रोल्स बनाकर ना अगर पार्टीज़ में भी सर्व करेंगे ना तो सबको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि ये healthy होने के साथ साथ इतने टेस्टी है ना कि ये मिनटों में सब चट कर जाएंगे। तो रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, क्योंकि आपका हर एक कमेंट मेरी ग्रोथ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक बटन को तो प्लीज़ हिट करना बनता है। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.